हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sonu Cooking Bank में। तो फ्रेंड, आज मैं बनाने जा रही हूँ पालक की मूंगफली लगाकर सब्जी। तो इसके लिए सबसे पहले हमें मूंगफली को भून लेना है अच्छे से, और
मूंगफली को आप लो से मीडियम फ्लेम पर भूनना, वरना जल्दी से जल जाती है गाइस, अच्छे से भूनी नहीं जाती, बस ऊपर के छिलके जल जाते हैं। तो इसको लो से मीडियम फ्लेम पर आपको अच्छे से भून लेना है। मूंगफली भूनते वक्त आपको पाँच से दस मिनट का टाइम लग सकता है। ये आपके गैस के अकॉर्डिंग समय ज़्यादा कम हो सकती है। आप अगर तेज़ आंच पे भूनोगे तो आपको जल्दी समय में भून जाएगा, पर अच्छा स्वाद अगर आपको चाहिए तो आप लो से मीडियम फ्लेम पर ही भूनना। तो हमारी मूंगफली भूनकर तैयार हो गई है, लगभग क्या मतलब भून चुकी है। तो इसके पहले हम जो हम पालक दिखा रहे हैं आपको, तो इसको हम बस कटिंग करके धुला नहीं है, बस कटिंग किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मूंगफली हम भून चुके हैं। मैं फिर से क्लिप ऐड कर रही हूँ। पालक को हम धुल लेंगे अब, और धुलने के बाद यहाँ पे मैंने कढ़ाई रख दिया है गर्म होने के लिए। तो जिस कढ़ाई में मैंने मूंगफली को भूना था उसी कढ़ाई में मैं अभी पालक रखूँगी। तो इसी में मैंने मूंगफली भूनने के बाद तुरंत मैंने हरी मिर्ची भी भून लिया था। तो यहाँ पे मैंने रख दिया कढ़ाई को गर्म होने के लिए, इसमें तेल भी डाल दिया है। तेल यहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस एक चम्मच बहुत है। उसके बाद यहाँ पे मैं पालक डाल दूँगी। पालक मैंने धुल कर यहाँ पे डाल दिया है। तो आप देख सकते हो पालक पहले जितना है वो गलकर बहुत कम हो जाएगी गाइज। तो यहाँ पे मैं इसको जल्दी से गलने के लिए थोड़ा सा इसमें नमक ऐड करूँगी, और बहुत ज़्यादा नमक नहीं ऐड करना गाइस, बस थोड़ा सा नमक ऐड करना है, जिससे कि क्या होगा जल्दी से पालक गल जाएगी और बहुत जल्दी से हो भी जाती है। तो इस, बस इसको नमक को चारों तरफ मिला देना है, पालक को ऊपर नीचे करके बस इसको ढक देना है। करीब पाँच मिनट में आपकी पालक हो जाएगी। आप देख सकते हो कितने जल्दी गल रही है और कम हो रही है पालक। तो जब तक ये पालक गल रही है हमारी, इसको बीच में हम एक बार और चला देंगे, और जब तक हमारी पालक गल रही है तब तक हम इसका मसाला निकाल लेते हैं। मसाला मतलब कि मूंगफली का हम इसमें सब्जी बनाएंगे मूंगफली की। तो मूंगफली लेंगे हम, और इसमें हरी मिर्ची हम भून लिए थे जो वो ले लेंगे, और इसमें लहसुन डालेंगे, और आप यहाँ पे अदरक और जीरा भी ले सकते हो पीसने के लिए। तो यहाँ पे मैंने अदरक भी स्किप कर दिया है और जीरा भी स्किप कर दिया है। जीरा को मैं तड़का लगाऊंगी इसलिए। तो यहाँ पे हमारी, हमारा पेस्ट भी रेडी हो गया है, और हम जो पालक रखे थे इसको हम निकाल लेंगे, वो इसलिए क्योंकि इसी में हमें इसका तड़का लगाना है। तो अभी हम क्या करेंगे कि पालक को निकाल लेंगे, जितना भी पानी हमें कुछ भी फेंकना नहीं है गाइस, इसे हम सब्जी बनाने में यूज करेंगे। तो बस हम स्वाद इससे बढ़ जाता है। आप चाहो तो पालक लास्ट में भी डाल सकते हो, लेकिन ऐसा करने से आपका सब्जी का स्वाद बहुत बढ़ जाएगा।
तो यहाँ पे सारी की सारी पालक हम निकाल लिए हैं, पालक और पानी, और उसी कढ़ाई में मैं फिर मैंने धुला नहीं गाइस, फिर उसी कढ़ाई में मैंने रख दिया तेल गर्म होने के लिए। हमारी कढ़ाई गर्म हो चुकी है। तो सबसे पहले मैंने लहसुन डाला यहाँ पर, और उसके बाद दो चुटकी जीरा डाला है। आप पहले जीरा भी डाल सकते हो, बाद में लहसुन डाल सकते हो, लेकिन लाल होना चाहिए दोनों। उसके बाद फिर जो हमने पेस्ट बना के रखा था मूंगफली का वो पेस्ट डाल देंगे और इसको अच्छे से तेल में होने देंगे। तो जो भी मिक्सी जार में पेस्ट बचा हुआ है उसमें थोड़ा सा पानी डालकर हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से हम इसको भूनेंगे लाल होने तक। जब तक हमारी मूंगफली में तेल छोड़ने ना लग जाए तब तक हम इसको भूनते रहेंगे धीमी आंच पर। तेज़ आंच पर कभी मत भूनना गाइस, वरना मूंगफली भी जल जाएगी और सब्जी में स्वाद भी नहीं रहेगा। तो इसी बात का आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना है कि आपको धीमी आंच पे इसको भूनना है जब तक कि मूंगफली में तेल ना निकलने लग जाए। जब तक हमारा मसाला भुना जा रहा है गाइस, तब तक आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि हमारी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले, आप उसको सबसे पहले देख सकते हो। और हाँ गाइज, प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताओ कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। फ्रेंड, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें, पसंद आए तो लाइक करिए, नहीं पसंद आए तो डिसलाइक करिए, पर करिए ज़रूर लाइक डिसलाइक। तो यहाँ पे मैं इसको धीमी आंच पे चलाते हुए भूनने जा रही हूँ मसाले को। जितना आप मसाले को भूनोगे उतना ही सब्जी आपकी अच्छी बनेगी। तो यहाँ पे हमारा मसाला धीमी आंच पे भुना जा रहा है और इसको बहुत ज़्यादा चलाना नहीं है, बस धीमी आंच पे रहेगा तो जलेगा नहीं गाइस। धीमी आंच पे आप इसको एक एक मिनट पे, तीस सेकंड पे, पैंतालीस सेकंड पे ऐसे चलाते रहिए। तो यहाँ इसमें ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर, करीब एक चम्मच है, दो बार मैंने ऐड किया थोड़ा थोड़ा करके, छोटे वाले चम्मच से एक चम्मच मैंने हल्दी पाउडर ऐड किया। पर कोई फ़ायदा नहीं हल्दी ऐड करने का, क्योंकि ये यहाँ पर हम हरी सब्जी बना रहे हैं तो इसमें कितना भी हल्दी मसाला ऐड करोगे तो इसका हरापन जाता नहीं है, हरी हरी सब्जी बनती है।
तो गाइज़ ये मैं
बहुत ही सिंपल सब्जी बना रही हूँ और इसमें कोई भी मसाले का प्रयोग नहीं कर रही हूँ, बस मूंगफली, हरी मिर्ची और लहसुन और जीरे का ही प्रयोग किया गया है। कोई भी गरम मसाला मैंने ऐड नहीं किया है इसमें।
तो यहाँ पे जो मैंने palak फ्राई करके रखा
रखा था उसको हम ऐड कर देंगे। तो इसके ऐड करते ही हमारी सब्जी थोड़ी सी धीमी पड़ गई, मतलब कि ये ठंडा हो गया था थोड़ा सा। तो आप जब डालोगे तो ये ऐसा ही होगा, क्योंकि इसमें एक्स्ट्रा चीज़ें पड़ रही है तो थोड़ा सा रुक जाएगा उबलना। तो बस इसको थोड़ा सा ऐसे चला लेना है, चलाते हुए इसको भी आपके अकॉर्डिंग इसमें पानी ऐड कर देना है। अभी अभी मत ऐड करना गाइस, एक दो बार उबाल आने देना, क्योंकि जो पालक का रस है वो सब्जी में आने देना, उसके बाद आप पानी ऐड करना इसमें आपको जितना चाहिए उतना पानी। तो हमें बहुत ज़्यादा पतली सब्जी नहीं इसकी अच्छी लगती है और ना ही हमें बहुत पतली बनानी है, तो हमें बस जितना इसमें रस है इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, जिससे कि उबल कर ये इतनी ही कंसिस्टेंसी में रहे, ज़्यादा पतली ना हो, ज़्यादा थिक भी ना हो, ऐसी सही है। इसमें बस थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी मैं। और यहाँ तो यहाँ पे सब्जी में उबाल आ रही है गाइस, और आप देख सकते हो साइड साइड में थोड़ा थोड़ा तेल दिख रहा होगा, क्योंकि हरी सब्जी है तो ज़्यादा दिखेगा नहीं। तो फ्रेंड यहाँ पे मैं कट करके डाल रही हूँ हरी धनिया, आप चाहो तो पहले से कट करके रख सकते हो, उसके बाद डाल सकते हो। तो मैं डायरेक्ट कट कटिंग करके डाल दे रही हूँ सब्जी में। और इसको मैं थोड़ा सा चला के मिला दूँगी, हरी धनिया चारों तरफ फैल जाए। और इसको हम अब ढककर पका देंगे।
थोड़ी देर के लिए, करीब से करीब दो तीन मिनट के लिए बस, क्योंकि सारी चीज़ें इसमें पकी हुई है। बस धनिया थोड़ी सी इसमें मिल जाए और हमारी सब्ज़ी हो जाएगी रेडी। और हाँ गाइज, लास्ट में हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, वो इसलिए क्योंकि हम पालक में बस नमक ऐड किए थे, पूरी सब्जी में नमक ऐड नहीं किए थे। तो यहाँ लास्ट में मैं नमक ऐड करके छोड़ दे रही हूँ। बस हमारी सब्जी हो गई रेडी। आई होप गाइज आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो please do like share and subscribe to my channel. Thank you, thank you guys, thank you so much for watching. Bye bye and take care. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो आइए सब्जी खाइए और अपने घर पे बनाइए और कमेंट बॉक्स में अपनी राय देना बिल्कुल ना भूलें। आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए। Bye bye and take care, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।